जी हाँ, स्वागत है आप सभी लोगों का आपकी इस चैनल jk exams में। और आज हम ले आ रहे हैं आपके लिए एक और जॉब नोटिफिकेशन जो कि आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जैसा कि आप सभी लोगों ने कल का आर्डर देखा होगा जिसमें लिखा गया है कि टेन थाउजेंड पोस्टर्स कुछ निकालने वाले हैं, एक्सेलरेटेड रिक्रूटमेंट होगी और उसके बारे में क्लियरली इन्फॉर्मेशन हमने पूरी तरीके से अपनी टेलीग्राम ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर दी है। आज हम पूरी तरीके से आपके साथ जो इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहे हैं वो बहुत ही ज़रूरी रहने वाली है आपके लिए, क्योंकि अगर आप Jammu and Kashmir police sub inspector post या उस रिक्रूटमेंट को देख रहे हैं अपना फ्यूचर, तो आप इस वीडियो को प्लीज़ एंड प्लीज़ अंत तक ज़रूर देखोगे और ज़रूर देखने के साथ साथ आप इसके सारे पॉइंट्स को भी ध्यान में रखोगे जो पॉइंट्स मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। Jammu and Kashmir police sub inspector की रिक्रूटमेंट होने वाली है। आइए देखते हैं इसमें आपके लिए क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट रहने वाली है। सबसे पहले एज लिमिट पर बात करते हैं। एज लिमिट में क्या है कि अठारह से लेकर अट्ठाईस साल तक के की उम्र होनी चाहिए आपको, वो भी अगर आप एज कैलकुलेट करोगे एक एक दो हज़ार उन्नीस। बट जो मैं ये नोटिफिकेशन यहाँ पर पढ़ रहा हूँ ये नोटिफिकेशन है दो हज़ार उन्नीस के प्रॉस्पेक्टिव के हिसाब से, बट अगर आप दो हज़ार बीस के प्रॉस्पेक्टिव के हिसाब से देखोगे तो वहाँ पर अठारह से लेकर अट्ठाईस साल की उम्र ज़रूर होगा, बट वहाँ पर एक एक दो हज़ार बीस मेंशन होगा। तो इसमें रिलैक्सेशन दी जाएगी as per the government rules, जो नए तरीके से गवर्नमेंट रूल्स आ गए हैं और वो क्लियरली एडवर्टाइजमेंट में पूरी तरीके से डिस्कस किए गए होंगे, उन पर पूरी तरीके से फोकस किया हुआ होगा एडवर्टाइजमेंट में किस तरीके से एज पर रिलैक्सेशन दी जाएगी। Now moving to the second thing, आपका पे स्केल क्या रहने वाला है। अगर हम पे स्केल की बात करेंगे तो इसमें पे स्केल आपका नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से लेकर थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड का ग्रेड पे रहने वाला है और ग्रेड पे जो आपका रहेगा वो फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास रहने वाला है। Now moving to the third thing, जो है आपका एप्लीकेशन फ़ीस इसके लिए कितना लगने लगने वाला है। अगर आप मतलब पूरी तरीके से थ्री हंड्रेड का थ्री हंड्रेड रुपीज़ का फ़ीस लगने वाला है और वो भी आ, मतलब अगर आप देखोगे तो इसमें भी रिजर्व्ड क्लास कैटेगरीज़ के लिए डिफरेंट रूल्स उनको रिलैक्सेशन दी जा सकती है, वो क्लियरली आपको नोटिफिकेशन से पता चल जाएगा, बट यहाँ पर आपको एक आइडिया होना ज़रूरी है। Now moving to the basic चीज़ जो हमारे लिए ज़रूरी है वो ये है कि हमारी क्वालिफिकेशन डिटेल्स ऑफ वैकेंसीज किस तरीके से हैं। सब इंस्पेक्टर के लिए अगर देखे जा, देखा जाए तो इसमें दो तरीके की मतलब इन्होंने रिक्रूटमेंट्स मतलब दो तरीके के पोस्टर्स में इन्होंने डिवाइड किया है। एक तो है एग्जीक्यूटिव या आर्मड कह सकते हैं, उसमें इन्होंने सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट पोस्टर्स निकालने हैं। अब अगर बात करेंगे सब इंस्पेक्टर टेलीकम्युनिकेशन विंग की तो उसमें फोर्टी पोस्टर्स इनको निकालने हैं। I hope कि आपने यहाँ तक यहाँ से पूरी तरीके से देख चुके होंगे। अब अगर बात करेंगे सबसे ज़रूरी चीज़ वो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। कौन कौन सा बच्चा एलिजिबल है Jammu and Kashmir police sub inspector recruitment के लिए, तो उसके लिए अगर देखा जाए तो ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास होनी लाजमी है। इसके अलावा अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन है और डिग्री और it is equivalent qualification अगर आपके पास है तो आप वो पूरी तरीके से इस चीज़ के लिए एलिजिबल हो। इसमें कोई भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट नहीं है कि आपको इस सब्जेक्ट में होनी ज़रूरी है या दूसरे किसी सब्जेक्ट में, आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में, तब जाके आप इन पोस्टर्स के लिए एलिजिबल हो। Now moving to the third thing, that is आपका सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरीके से रहने वाला है। सिलेक्शन प्रोसीजर आज डिस्कस कर लेते हैं। आइंदा आने वाले वीडियोस में हम पूरी तरीके से इसके बारे में पूरा स्टडी प्लान के साथ आपको हर कोई चीज़, जैसे कि हम Jammu and Kashmir panchayat accounts assistant पढ़ा रहे हैं, Jammu and Kashmir bank recruitment का पढ़ा रहे हैं, इसी तरीके से हम आपको Jammu and Kashmir police sub inspector की रिक्रूटमेंट के लिए पूरे सारी चीज़ें पढ़ाएंगे। तो उससे पहले जो रिटन टेस्ट है उसके लिए हम आपको प्रिपेयर करवाएंगे। jk exams का कोर टीम जो है वो पूरी तरीके से आपके लिए बेस्ट से बेस्ट मटीरियल आएगा, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा ये रिक्रूटमेंट क्रैक करने में। बात रही दूसरी चीज़ जो इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड या जिसको हम फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट कहते हैं, उसमें जो भी रिक्वायरमेंट्स होंगे उनके बारे में हम आपको क्लियरली इन्फॉर्मेशन दे दे, दे सकते हैं, बट वो चीज़ें आपको खुद करनी पड़ेंगी। जो आपका पर्सनल इंटरव्यू है उसके लिए हम स्किल डेवलपमेंट आपको पूरी तरीके से सिखा देंगे, बट आपको करना क्या है कि आपको प्रैक्टिस उसमें खुद करनी पड़ेगी। सो फॉर दैट रीज़न अगर आप इस रिक्रूटमेंट को अपना फ्यूचर देख रहे हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें, ताकि आपको आइंदा आने वाले वीडियो लेक्चर्स से पूरी तरीके से आपको फ़ायदा मिले, इसका सिलेबस आप पूरी तरीके से पढ़ सको। आइंदा आने वाले वीडियोस में हम पूरी तरीके से सिलेबस डिस्कस करेंगे। आइए यहाँ पर देख लेते हैं पहले आपका सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरीके से रहने वाला है। आपका सबसे पहले लिया जाएगा रिटन टेस्ट, उसके बाद होगा फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, उसके बाद होगा PMT physical measurement measurement test, उसके बाद होगा आपका पर्सनल इंटरव्यू। मतलब आपको ये जो मतलब सब इंस्पेक्टर की जो रिक्रूटमेंट है इसमें आ, आपको चार स्टेजेस से निकलना है। जो फिजिक पहले रिटन टेस्ट क्रैक करेगा उसको physical standard physical endurance test जिसका नाम है दूसरा, वो क्रैक करना पड़ेगा। जो फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट क्रैक करेगा उसको फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट क्रैक करेगा उसको पर्सनैलिटी डेवलपमेंट इंटरव्यू जिसको कहते हैं या पर्सनल इंटरव्यू जिसको कहते हैं उसके लिए बुलाया जाएगा। jk exams आपको मदद कर सकता है पूरी तरीके से, जिसमें आपको पूरी तरीके से हेल्प मिल जाएगा, वो है रिटन टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू के मामले में। बाकी ये जो दो चीज़ें हैं, जो फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है, इनमें आपको खुद जाके मेहनत करनी पड़ेगी। नाउ लास्ट में हम यही आपको बताएंगे, आप इस चीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि आइंदा आने वाले जो वीडियो होगा जिसमें हम सिलेबस के बारे में और स्टडी प्लान स्ट्रेटजी किस तरीके से होनी चाहिए, आप अपना फिजिकल स्टैंडर्ड किस तरीके से बढ़ा सकते हो, फिजिकल मेजरमेंट अगर आपको अभी भी किसी जगह लैगिंग है तो वो कैसे बढ़ा सकते हो, विद द एक्सपर्ट एडवाइस हम आपको पूरी तरीके से सारी चीज़ें क्लियर कर देंगे आइंदा आने वाले वीडियोज़ में। तब तक आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और वीडियो को ज़रूर एक लाइक they देना। Thank you for watching this video. I hope you may have a good day ahead.